फ्रेंड्स आज की वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं कि जब आपके चैनल पर जीयो सब्स्राइबर मतलब एक भी सब्स्राइबर नहीं होता है तब आपको यूटूब की तरब से कौन-कौन से फिक्चर्स मिलते हैं जो कि आज से पहले आपको यूटूब पर बताया इनको सब्स्राइबर चैनल को ग्रोग कर सकते हो और हर व्यूटूट बहुत इंट्रेस्टर्ड और इस दे ili अगर बैको सपोर्ट करना है और आपम बना चाहते हो तो इस वीडियो को full watch करके like comment कर दीजिएगा अब चलिए वीडियो की तरह friends अब बात करें कि आपको 0 subscribers पे कौन से pictures मिलते हैं जिसको use करके easily आप अपने YouTube channel को grow कर सकते हो तो number 1 custom thumbnail जो कि आपको पता है कि जब आप अपना YouTube channel create करते हो तो इस time आपको custom thumbnail लगाने का option नहीं मिलता है क्योंकि आपका जो YouTube channel है वो verified नहीं रहता है तो आप अपना YouTube channel जब verified करते हो तो आपके channel पर एक भी subscribers नहीं होता है तो आपको अपना YouTube channel verified करने का option 0 subscribers पर ही मिल जाता है और जब आप अपना YouTube channel verified कर लेते हो तो easily आप अपने हर वीडियो पर custom thumbnail अर्था थमनेल लगा सकते हो YT Studio में आप easily जाकर अपने वीडियो पर थमनेल लगा सकते हो ये pictures आपको 0 subscribers पर ही मिल जाता है आप बात करें friends नंबर दो वो है आपका hashtag hashtag आप किसी भी बड़े creators को hashtag कर सकते हो चाहे जितना बड़ा creators हो अगर आप अपने description में या title में किसी भी बड़े creators को hashtag करोगे तो उसके suggested में उसके browse pictures में उसके requirement में आपकी video 100% जाएगी अगर उसके browse pictures में नहीं जाएगी तो उनकी audience तक जाएगी ही जाएगी क्योंकि hashtag का यही काम है कि बड़े creators को target करना तो यह वाला भी option आपको zero subscriber पे मिलता है और hashtag का कितना ज्यादा benefit है वो आपको मैं proof दिखा दे रही हूँ मेरी एक video है side में आप देख लीजिए यह video मेरे A2Z अर्विन अरोरा सर जिनके 13-14 million subscribers है उनके suggested में या browse pictures में जा रही है तो यह सिर्फ hashtag के प्रियोग करने से तो आप समझ सकते हैं कि hashtag का प्रियोग कितना ज्यादा महात्पूर है यह वाला option आपको zero subscribers पर ही मिल जाता है अब बात करें friends तीसले number pictures की तो वो है आपका mention third number जो option है वो आपका है mention जो कि आपको पहले पता होगा कि मिलने लगा था बट पिछले week एक update आई है जिसमें बताया गया है कि अब zero subscribers वाले को भी mention वाला option मिलेगा और mention वाले option से same वही process जो hashtag वाला है इसको भी अगर आप प्रियोग करोगे mention वाला option तो किसी भी बड़े creators को direct अपने message को या अपनी video को उनके माध्यम से पहुचा सकते हो क्योंकि जब आप अपने description में mention करोगे किसी भी बड़े creators को या अपने title में तो indirect उनके पास एक notification पहुच जाता जो कि मैं side में दिखा दे रहे हूँ इसी तरीके से जिसे मेरे पास किसी जितने भी creators ने मुझे mention किया है वो side में मुझे option देखने को मिल आ है इसी तरीके से जितने भी creators को या जिस भी creators को आप mention करोगे तो directly उनके पास notification चला जाएगा कि इस बंदे ने आपको mention किया है तो आप समझ सकते हो कि mention वाला option कितना ज़्यादा useful है जो कि आपको ये भी zero subscribers पे अब आगे आने वाले 15 अपरेल के बाद मिलने लगेगा YouTube सबको देने लगेगा अगर आपको तब भी नहीं मिलता है तो आप इसको कैसे अपने YouTube channel पे enable कर सकते हो उसके उपर मैंने एक video बना रखी है आई बटन में लिंक दे दूँगी easily जाके कि वहां से आप भी अपने YouTube channel का mention आप सक अनेवल कर सकते हो अब बात करें फ्रेंट्स फोर्थ आप्संस की वो है आपका community tab जो कि आपको पता होगा कि पहले 1000 subscriber मिलता था आप 500 subscriber मिलता है लेकिन आने वाले time में क्योंकि YouTube के तरफ से एक update आई है कि आने वाले time में अब ये 0 subscribers पे सभी creators को मिल जाएगा बहुत सारे creators को नहीं मिलता है क्यों क्योंकि वो कहीं से paste कहीं से copy लाकर video कर देते हैं इसलिए उनको community tab नहीं मिलता है अगर आपका real content है real video है तो 100% आपको आने वाले time में community tab जीरो subscribers पर मिल जाएगा और आप जानते हो कि community tab पे आप अपनी video को promote कर सकते हो किसी से polling करवा सकते हो कोई भी question answer करवा सकते हो तो community tab बहुत ही ज़्यादा useful होता है तो आने वाले time में आपको जो fourth number option है community tab ये भी आपको 0 number पे या 0 subscribers पे ये option मिल जाएगा अब बात करें फेर्स 5 number option की तो वो है आपका live stream जो कि आपको पता है कि बहुत सारे creators मेरे पार live stream में आके comment करते हैं मेरी video में comment करते हैं और कहते हैं कि मैं मुझे live stream 0 subscribers पे मिल गया है या बहुत साहे लोग कहते हैं कि 100 subscribers पे मिल गया है जो की easily इसको use करके अपने channels को grow कर सकते हैं क्योंकि अगर live stream करते हो और 10 भी लोग watch करते हैं तो इससे आपका easily जो watch time है बहुत ही जल्दी convert होता हो जल्दी ही पूरा हो जाता है तो जो live stream वाला आपसान है ये भी आने वाले इन future में आपको 0 subscribers पे मिल जाएगा तो friends अब आपको पता चल गया होगा कि 0 subscribers पे आपको कौन कौन से pictures मिलने वाले हैं और इन सारे pictures को अगर आप सही से use करते हो तो आपका channel कोई भी मतलब एक भी subscribers अगर नहीं होगा तब भी easily fast grow कर सकते हो क्योंकि mention करोगे बड़े creators के पार directory आपकी video जाएगी इससे आपकी video rank करेगी अगर आपको hashtag करते हो तो भी आपकी video rank करती है उसके बाद community tab में अगर आपको मिल जाएगा 0 subscribers पर तो वहाँ आप बड़े creators के माध्यम से पोल करवा सकते हो या अपनी audience से पूछ सकते हो कि कैसी video चाहिए दूसरा आप live stream करके बहुत ही जल्दी अपना वाज time achieve कर सकते हो और फ्रेंट्स ये पांचों आपसन आपको अब 0 subscribers पर मिल जाएगा और आने वाले feature में जो आपसन आपको नहीं मिला है मुझे इस्टाग्राम फॉलो कर लो मेरी इस्टाग्राम आडिटेक केशोरिया 23 है जिसका लिंग इस अपसन बॉक्स में दे दिया है फिर किसी नेस्ट वीडियो में मिलते हैं फिर आप तक के लिए जाहिन बंदे मातरम